हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता है कि रेलवे के एनटीपीसी का CBT 1 का रिजल्ट जब घोषित हुआ था तो दोस्तों वहां पर यूनिक कैंडिडेट को ना लेकर रेलवे ने क्या किया था कि बहुत सारे जोन में जो अलग अलग लेवल पे कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे तो सबको वहां पर 20 गुना काउंट कर दिया गया था, यानी यूनिक कैंडिडेट को 20 गुना जो लेना था वो नहीं लिया था। लेकिन अब लगातार कैंडिडेट जो हमला किए रेलवे के ऊपर और बहुत सारे आवाज़ उठाए, बहुत सारे तोड़ फोड़ हुआ, तो रेलवे ने दोस्तों हाई कमेटी बनाई इसके खिलाफ और हाई कमेटी ने दोस्तों अब कुछ डिसीजन आप सभी लोगों के सामने ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से रखी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये आपका RRB Chandigarh का ऑफिशियल वेबसाइट आपके स्क्रीन पर, और दोस्तों ये सूचना आपको रेलवे के 18 जोन में देखने को मिल जाएगी। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर 10/3/2022 के डेट में जो हाई पावर कमेटी है उसके द्वारा क्या डिसीजन हुआ है रेलवे एनटीपीसी और रेलवे 1/2019 group D के अंतर्गत। तो चलिए फ्रेंड्स, इस नोटिफिकेशन को हम डाउनलोड करके देख लेते हैं विस्तार से कि क्या अब यूनिक 20 गुना कैंडिडेट को रेलवे ले रही है, नया रिजल्ट कब घोषित होगा, आपका CBT 2 examination कब होगा और रेलवे ग्रुप डी का जो एग्जाम होने वाला जिसमें CBT 2 की बात कही गई थी कि क्या उसको कैंसिल कर दिया गया है। तो पूरी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने पर छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि रेलवे भर्ती के पल पल के अपडेट आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो चलिए चलते हैं डायरेक्टली अब ऑफिशियल सूचना में। सो फ्रेंड्स, ये रहा वो ऑफिशियल सूचना आपके स्क्रीन पर, Government of India, Ministry of Railway, Railway Recruitment Board. तो दोस्तों चलिए चलते हैं पॉइंट बाय पॉइंट और देखते हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर Ministry of Railway in term of order number ERB 1/2022/23/6 dated 26/1/2022 has constituted a committee to examine the concern of candidate of CEN 1/2019 non-technical popular categories and CEN RRC 1/2019 level 1. It has been decided as follow. तो दोस्तों आपको जैसे पता है कि बहुत सारे हंगामा हुआ था, तो रेलवे ने कुछ नया डिसीजन लिया इसके प्रति। आपका एनटीपीसी और 1/2019 यानी आपका ग्रुप डी के जो पहले नए नियम आए थे तो उसके प्रति क्या डिसीजन आया, तो देखिए यहाँ पर point by point. 20 time unique candidate will be shortlisted with pay level wise for second stage computer based test CBT for CEN 2/2019 NTPC। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोगों की जीत हुई है, जैसा आप लोगों ने डिमांड किया था कि 20 गुना नए कैंडिडेट को मौका दिया जाए, तो रेलवे ने दोस्तों आपका 20 गुना नए कैंडिडेट को मौका दिया जा रहा है और वही लोग सेकेंड स्टेज का एग्ज़ाम लिखेंगे।
सेकेंड पॉइंट में आते हैं तो candidate already announce qualified will continue to remain qualified. तो जो कैंडिडेट CBT 1 qualified कर चुके हैं अब उन पे कोई किसी प्रकार के सुधार नहीं किया जाएगा, वो अभी भी क्वालिफाइड ही रहेंगे। The list of additional candidate getting shortlisted will be notified at each pay level. तो दोस्तों यह बताया जा रहा है कि जो नए कैंडिडेट है हर पे लेवल पर आपका नए नए कैंडिडेट को मौका दिया जाएगा और उन लोगों को फाइनली CBT 2 में एग्जाम लिखने दिया जाएगा। अब आते हैं पॉइंट नंबर 4 में। तो देखिए यहाँ पर RRB wise second stage CBT for each pay level with all candidate of one RRB recommendation in a single shift, which should eliminate normalization. Wherever single shift is not possible because of capacity of constraint or otherwise, percentile based normalization will be done. तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि सेकेंड स्टेज का जो आपका CBT examination होने वाला है वो आपको PY यानी आपका जैसे जैसे लोगों का हर जो कैटेगरी वाइज जो पोस्ट को डिवीज़न किया गया है तो पोस्ट बाई पोस्ट नए नए सूचनाएं आएंगी। जिस पोस्ट में जिसका सिलेक्शन हुआ है उसके लिए अलग से लिंक यहाँ पर अपलोड किया जाएगा रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट में, और उसके बाद आपको अपना CBT 2 का जो कॉल लेटर डाउनलोड करके आपको एग्जामिनेशन लिखने जाना है। क्योंकि यहाँ बहुत सारे कैंडिडेट हैं तो लगातार भीड़ हो जाएगी और बहुत सारे कैंडिडेट हो जाएंगे। और एक चीज़ नहीं बताया जा रहा है कि यहाँ पर परसेंटेज वाइज याद रखिएगा दोस्तों, जैसे आपका जो विभिन्न एग्जाम में जैसे आपका कैट का एग्जाम होता है और वो विभिन्न एग्जाम जहाँ परसेंटाइल को रखा जाता है तो उस बेसिस पे आप नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट में। देखिए यहाँ पर CEN RRC 1/2019 level 1 will be a single stage exam. तो दोस्तों यहाँ पर बड़ी जीत आप लोगों को देखने की मिल रही है कि आपका ये सेकेंड स्टेज का जो एग्ज़ाम जिसकी घोषणा हुई थी वो अब नहीं होगा। आपका फर्स्ट स्टेज यानी आपका सिंगल स्टेज एग्जामिनेशन होगा और उसके बाद आपका PET examination होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। There will be no second stage CBT। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट में। देखिए यहाँ पर RRC wise CBT will be held for level 1। Also maximum available capacity is recommended to be used to significantly reduce the number of shift involved for each RRC and to step up the examination process. तो दोस्तों इस पॉइंट में बताया जा रहा है कि मैक्सिमम अवेलेबिलिटी कैपेसिटी यानी जहां पर 500 सीट है वहां 500 लोगों को एग्जामिनेशन होगा। यानी हो सकता है दोस्तों कि आपका 3 से 4 शिफ्ट में एग्जामिनेशन हो। बहुत सारे कैंडिडेट के एक दिन में 4 शिफ्ट रेलवे, क्योंकि अगर कम कम लोगों को मौका दिया जाएगा रेलवे तो जो एग्जाम का प्रोसेस है वो बहुत ही लंबा चल जाएगा। तो मैक्सिमम कैपेसिटी को लेते हुए एग्जामिनेशन ये होगा। क्योंकि दोस्तों आप लोगों को पता है कि पिछली बार जो एग्जामिनेशन हुआ था वो आपका 2-2.5 महीने तक चला था। तो रेलवे इस बार क्या करना चाहता है कि मैक्सिमम पॉसिबल एबिलिटी के अनुसार एग्जामिनेशन को कंडक्ट कराएगा। परसेंटेज बेस्ड नॉर्मलाइजेशन, तो दोस्तों आपको परसेंटेज वाइज नॉर्मलाइजेशन होगा और उसके बाद which is simple and easy to understand, जो कि बहुत ही सिंपल होगा और बहुत ही आसान तरीके से आप इसको समझ पाओगे कि मेरा नॉर्मलाइजेशन कैसे हुआ है, कितना मार्क्स बढ़ा है, कितने लोगों से मेरा मार्क्स ज़्यादा है, सारा कुछ आपको समझ में आएगा। Will be used wherever the number of shift involve one or more than one। तो दोस्तों यही बातें यहाँ पर रखी गई है कि परसेंटेज आप लोगों को जैसे पता है कि नॉर्मलाइजेशन क्यों किया जाता है, क्योंकि एक ही दिन में मान लीजिए 4 शिफ्ट हो गया, तो 4 शिफ्ट में दोस्तों कभी होता है कि फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन ईजी आए, सेकेंड शिफ्ट में क्वेश्चन टफ हो जाए, तो सारा कुछ मेंटेन करने के लिए नॉर्मलाइजेशन होता है। नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं, तो medical standard as prescribed in Indian railway medical manual IRMM will be used for different post of level 1। तो मेडिकल स्टैंडर्ड जैसे पहले चर्चा की गई थी, मेडिकल स्टैंडर्ड को बढ़ाया गया था, तो रेलवे का जो मैनुअल है दोस्तों मेडिकल एग्जामिनेशन का, तो उसको फॉलो करते हुए आपका जो मेडिकल एग्जामिनेशन है वो होगा। नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं, any available income and asset certificate for of candidate. Next point में आते हैं, any available income and asset certificate for candidate who have applied under economically weaker section will be considered as valid। अब आते हैं दोस्तों नीचे, और नीचे यहाँ देखिए schedule tentative of CEN 1/2019 NTPC and CEN RRC 1/2019 level 1। तो दोस्तों आपका NTPC CBT 2 और group d 2019 का एग्जामिनेशन कब होगा, जो कि यहाँ पर संभावित तिथि है, इसकी घोषणा हो चुकी है। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर revise result of all pay level to be declared by first week of April 2022। तो दोस्तों आपका आने वाला जो अप्रैल का महीना है वहां पर रिवाइज रिजल्ट घोषित किया जाएगा। सेकेंड पॉइंट में आते हैं, second stage CBT for pay level 6 to be held in May 2022। तो आपका सेकेंड स्टेज का CBT का जो लेवल 6 का एग्जामिनेशन है वो आपका मई के महीने में स्टार्ट हो जाएगा। Second stage CBT for other pay level to be conducted after giving a reasonable gap. तो दोस्तों इसके बाद एक रीजनल यानी एक छोटा सा गैप लिया जाएगा लेवल 6 के एग्जामिनेशन के बाद, और उसके बाद आपका अदर स्टेज का जो एग्जामिनेशन है उसको भी कंडक्ट कराएगा रेलवे। नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं, it has been decided to follow revise methodology with special condition for conduct of CBT for Level 1 due to elimination of second stage CBT। तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि जो पुरानी मेथोलॉजी है, जो स्पेशल कंडीशन है, उसको फॉलो करते हुए आपका एग्जामिनेशन को कराया जाएगा। तो दोस्तों इस पॉइंट पर बताया जा रहा है क्योंकि यहाँ पर जो सेकेंड स्टेज का एग्जामिनेशन एलिमिनेट हो गया है, तो जाहिर है कि अब एक ही स्टेज का एग्जामिनेशन होगा, सिंगल स्टेज एग्जामिनेशन होगा ग्रुप डी में। तो जो पुरानी मेथोलॉजी है उसी को फॉलो करते हुए आपका ये सिंगल स्टेज का एग्जामिनेशन ग्रुप डी में होगा। नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं, तो this will involve mobilising of additional infrastructure and logistic to conduct CBT for level 1 with significant increase in per shift requirement. Effort will be made to have the exam conducting agency ECA on board to conduct the CBT for level 1 as early as possible. तो दोस्तों आपका जैसा पहले क्या रेलवे डिसाइड किया कि दो स्टेज में आपका एग्जामिनेशन होगा, तो जाहिर उसके लिए कम लॉजिस्टिक, कम मैन पावर और कम एग्जाम सेंटर की जरूरत पड़ती है। लेकिन दोस्तों आप यह रेलवे जो डिसीजन चेंज कर दिया है, तो आपका सिंगल स्टेज एग्जामिनेशन के लिए अब ज़्यादा सेंटर की जरूरत पड़ेगी, तो सारा कुछ मैनेज रेलवे करेगा। ठीक है दोस्तों, ताकि जल्द से जल्द आपका एग्जामिनेशन कंप्लीट हो सके। अब लास्ट पॉइंट बात है, देखिए यहाँ पर, hence CBT for level 1 is plan to be held tentatively from July 2022 onward। तो दोस्तों लास्ट में बताया जा रहा है कि जो आपका group d 2019 का एग्जामिनेशन होगा वो आपका जुलाई 2022 के शुरुआती समय में एग्जाम हो सकता है। सो फ्रेंड, ये रही लेटेस्ट सूचना जो कि group d 2019 और साथ ही साथ ntpc cbt 2 के अंतर्गत आई है। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।